साथियो, आज ICC Women's T20 World Cup 2024 का साथवाँ वार्मप मैच बांगलादेश और पाकिस्तान Women's के बीच दुबई में खेला गया, जहां दोनों टीमों के बीच काटे की टक्कर देखने को मिली। अगर इस वार्मप मैच की हाइलाइट की बात करें, तो इस मैच में बांगलादेशी Women's ने टॉस जीत कर पहले बैटिंग का फैसला लिया। आमा सोहेल ने भी एक विकेट लिया, लक्षे का पीछा करने उतरी पाकिस्तान की शुरुआत खराब रही, मुनिबा अली 11 रनों पर आउट हो गई, गुल्फरेज 17 रन और आमीन 10 रन बना कर आउट हो गई, जहां पहले 10 ओवर तक पाकिस्तान का स्कोर 57 रन पर 3 विकेट था, वही अगले 10 ओवर में पाकिस्तान वूमेंस को 84 रनों की जरूरत थी, जहां यह मैच काफी रोमांचक बन चुका था, दोस्तों आखिर में पाकिस्तान वूमेंस सिर्फ 117 रनों पर ओल आउट हो गई, और बांगलादेशी वूमेंस यह वर्मप मैच 23 रनों से जीत ग जहां आज बांगलादेशी वूमेंस ने अपनी पहली जीत हासिल की, दोस्तों, ICC वूमेंस टीपंटी वर्ल्ड कप 2024 का टाइटल कौनसी टीम जीतने वाली है, कमेंट्स में जरूर बताएं